एक बजे जब मैं Secretariat पहुचा और लिफ्ट के पास मैं जाने लगा तो मैंने देखा कि वहाँ पर करीब देर सो लोगों का हुजून था जो अपने हाफ में बहुत ही चौका देने वाली बास थी क्योंकि Secretariat एक High Security Zone है और जब में लिफ्ट का वेट कर रहा था तो फिर अचानक उसमें से 30-30 लोग वो में दर भागे और जोर-जोर से नारे लगाने लगे भारती जनता पार्टी जिंदाबाद मारो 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 मेरे साथ फॉर्चुनेटली मेरा पीएसो था और मेरा अपना स्टाउप था तो उन तीनों लोगों ने मुझे बचाने की पूरी कोशिश करी लिफ्ट आने में तोड़ा समय लग रहा था उनको लगा कि वो भीर को बहुत देर तक रोक नहीं पाएंगे तो फिर वो मुझे पीछे की तरफ लेगे पीछे की लिफ्ट वहाँ पर खुली होई थी जब पीछ चोटे आई उनके सर पर उनके सीने पर मुक्य पड़े जो लिफ्ट ऑपरेटर था उसको भी इव्दो मुक्य पड़े और किसी तरीके से वो बचाकर लिफ्ट पाइनली मेरे पीएसों ने फोर्सली ताकत लगा के लिफ्ट अर्वादा बंकिया और मुझे उपर लेगे और यह करीब जैसे मैं पर तबाया कि एक और सवाही कुझी घटना है और उतनी ही देर में दस-पंदरा मिंट बाद पता चला कि मेरे उपर आने के बाद इम्रान हुसें हमारी सर्कार के मंतरी वो जब सच्ची वाले में अंदर प्रवेश करने की कोशिच उनों ने करी तो वही के उपर काफी हिमान्शों करके उनके साहर थे उनको चोट लगी उनको मारा गया इसमें जो सबसे ज्यादा शॉकिंग बात है वो यह है कि बिल्ली सरकार चलती है वहां पर चीफ मिनिस्टर बैठते हैं चीफ सेक्रेटरी बैठते हैं और हाई सिक्योटी जोन है तो वहां प प्रॉपर वेरिफिकेशन के अंदर निंग जा सकते हैं वहां पर इतनी बड़ी कादाद में लोग इखटा हो गए नारे बाजी करने लगे और उग्र हो गए पहले मुझ पर हमला किया पंदा मिनट बाद इम्रान हुसें पर हमला किया दिल्ली पुलिस वहां मौजूद थी वहां पर लेकिन वहां पर वह मौ को हटाने की कोशिच नहीं की गई इन गट्नाओं को रुपने की कोशिच नहीं की गई क्युद्य दोनों हमारे अपने स्टाफ ने और स्टाफ मैडरी प्यीए और पुलिस वह मौजूदली कि दृते Secå जाए और डिल्ली सेकेटरियाट को एक राइटिंग प्लेस में कनवर्ड कर दें तो यह किसकी शाय पर हो रहा है क्या वो वहां के करम चाली थे बाहर किसे लोग वहां पर आए बाहर से लोग इतनी बड़ी तदाग मंदर कैसे आगे कौन उनको प्रवोक कर रहा था है और पांचे गंटे हो गये हैं अभी तब दिल्ली पुलिस ने क्या कारवाई की है क्योंकि सब कुछ CCTV पर है कि दिल्ली सेक्रेटेरियेट के अंदर मंत्रियों पर इस तरीके से हमला हुआ उसमें कुछ भी हो सकता था घंबीर चोट भी आ सकती थी क्या आप सो सकते हैं कि ह और राज के सच्वाले में वहां के मंत्रियों पर इस तरीके से हमला हो जाए और वहां पर सारा घटना करम CCTV पर कैद हो और उसके बाद भी पुलिस कोई कारवाई ना करें किसी ग्रफटारी ना हो किसी को चिंदीत ना किया जाए है हमने मैंने कंप्लेंट भी करिए पुलिस में इम्रान हुजएन जी ने भी कंप्लेंट करिये पुलिस में और मैंने मांनी ग्रह मंत्री राजना सिंग जी से और सब्सक्राइब करेंगे और पूरी घटना का सच जानने की कोशिश करेंगे अभी मैंने देखा कि एक राजना सिंग्गी ने ट्वीट किया है जहां पहले ही यह टे कर लिया है कि कौन इसमें दोशी है और बात में उन्होंने दूसरे ट्वीट में लिखा है कि मैंने इसकी जांच भी और करी तो अगर आपने पहले से यह कर लिया कि इसमें एक गिल्टी पार्टी कौन है तो जाश कर्म किया आप को पहले एक ग्रह मंतरी की तॉर पर पूरे घृतनाकरंद की जाश करवानी चाहिए थी पता करना चाहिए था कि कौन सज बोल रहा है कौन जूट बोल रहा है किसकी गलती है किसी गलती नहीं है और उसके बाद देश के ग्रहमंतरी होते हुए आपको फैसला करना चाहिए था कि इसमें क्या कारवाई होगी लेकिन बहुत ही दुर्भागी पूर्ण है कि राजनात सिंग जी ने पहले ही एक पार्टी से मिलकर एक पक्ष से मिलकर अपना फैसला सुना दिया तो मैं कुर्णा थो बेलिए तो मिलकर शुना की कर दो है कंदा करते है अजय कर दो है कि अख़िए निए कि लिए पना जान दो क्षाफिए आपको चाहिए धिया जानात है कि नस्यवाई तो एक पहलाए तो